तो दोस्तों आज मैं इसकी मदद से एक बहुत ही कमाल की चीज़ बनाने वाला हूँ, जो कि मैं वीडियो के लास्ट में आप लोगों को बता दूँगा। तब तक आप लोग गेस करो कि मैं क्या बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं बाइक की दुकान से सेकंड हैंड यहाँ पे मैंने एक बजाज 150 सीसी पल्सर का एक मैंने चैन स्पॉकेट ले लिया है। तो इसे मैंने बीस रुपये का मार्केट से ख़रीदा है। तो चलिए अभी यहाँ पर हम इसकी मदद से बनाना शुरू करते हैं। तब तक आप लोग गेस करो कि मैं क्या बना रहा हूँ और मैं इसे वीडियो के लास्ट में आप लोग को बता दूँगा कि मैंने क्या बनाया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले मैंने इसके बीचों बीच यहाँ पे मैंने इस तरीके से चार कट लगा करके उसके बीच वाले हिस्से को हमने निकाल दिया है। और यहाँ पर हम कुछ और कट लगाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं निशान लगा ले रहा हूँ मार्कर की मदद से। तो दोस्तों हमने कुछ इस तरीके से निशान लगा दिया है। अभी हमें ये वाला जो पार्ट है और ये वाला पार्ट और इधर इन दोनों में हमें इनको हमें कट करके निकाल देना है। ये जो यहाँ पे मैंने इस तरीके से निशान लगाया है और इसमें जो हमारा है वो ये वाला पार्ट इधर का और इधर का ये वाला पार्ट, इसको हम ग्राइंडर की मदद से कट करके हटा देंगे, बाकी का हिस्सा हमारे काम में आएगा। तो चलिए अभी मैं यहाँ पे इसे काट करके निकाल दे रहा हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने उसे कट करके अलग कर दिया है। तो अब हम इसकी मदद से इसे हम यूज़ में लेंगे। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमें इसके ऊपर इन दोनों में हमें होल कर देना है। तो यहाँ पर हमने होल कर दिया है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों अब हम इसके बीच में इसको कसने के लिए हम वाशर इसलिए लगा रहे हैं ताकि बीच में थोड़ी गैप ज़्यादा हो जाए, क्योंकि इसके बीच में हम नट बोल्ट लगाएँगे। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं इसे आप लोग को इस तरीके से कस के दिखा दे रहा हूँ एक टेम्परेरी में। तो यहाँ पे आप लोग को इतना गैप रखना है कि नट बोल्ट आसानी से चली जाए। अगर नहीं जाए तो आप वाशर का इस्तेमाल कर सकते हो, और अगर चली जाए तो फिर कोई बात नहीं, आपको वाशर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अभी हम इसे नट की सहायता से यहाँ पे कस देते हैं और उसके बाद जो हमारा बचा हुआ बोल्ट है इसे हम ग्राइंडर की मदद से काट के हटा देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने इसे ग्राइंडर की मदद से काट के निकाल दिया है। मैं सब कुछ आप लोग वीडियो में इसलिए नहीं करके दिखा रहा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, जो मेन मेन चीज़ है उसे मैं आप लोग करके बता दे रहा हूँ। तो इसको हमको ऊपर से हथौड़े से पीट देना है ताकि ऊपर से जो इसका नट है वो लॉक हो जाए। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैंने इसे हथौड़े से पीट भी दिया और इसका जो नट है वो लॉक हो चुका है। अभी इसका नट कभी बाहर नहीं निकलेगा। तो कुछ इस तरीके से हमें इसके नट को लॉक कर देना है। तो अब हमें इस तरीके का एक नट बोल्ट लेना है और यहाँ पे इसके ऊपर हम इसे डाल करके इस तरीके से फिर यहाँ पे नीचे एक और नट डाल करके हम इसे कस देंगे। तो दोस्तों हमें यहाँ पे ज़्यादा टाइट नहीं कसना है, एक चीज़ का ध्यान रखना है, बिल्कुल हमें इसे लूज़ कस देना है, क्योंकि हम यहाँ पे वेल्डिंग करेंगे, अगर टाइट में अगर वेल्डिंग हो जाएगी तो फिर ये जल्दी खुलेगा नहीं, ये हमेशा टाइट ही रहेगा। तो इसको हमको लूज़ करके सबसे पहले यहाँ पे हमें वेल्डिंग कर देना है, ताकि जब भी हम इसे हाथ से खोलें तो बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल लूज़, बिल्कुल आसानी से ये खुल सके। तो अभी ये वाला जो पार्ट हमने काट के अलग किया था, इसको हम ऊपर के साइड में वेल्डिंग कर देंगे ताकि हमें इसे खोलने बंद करने में आसानी रहे। तो दोस्तों शायद अब अब आप लोग के समझ में आ रहा होगा कि ये क्या चीज़ है। फ़िलहाल अभी भी नहीं समझ में आया तो आप लोग को वीडियो के लास्ट में पता चल जाएगा। तो इसकी मदद से हम इसे खोल सकते हैं, बंद कर सकते हैं। तो चलिए अभी नीचे वाले इस पार्ट को हमें थोड़ा पतला कर देना है। तो यहाँ पे मैं इसे थोड़ा पतला कर दे रहा हूँ और फिर यहाँ पे मैंने निशान लगा दिया। अब हमने इसको ग्राइंडर की मदद से काट के हटा देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इसे ग्राइंडर की मदद से काट के हटा दिया है और ये बिल्कुल पतला हो चुका है। तो अभी जो दोस्तों इसके हमने जो बोल्ट लगाया था, इसके नीचे हमें एक इस तरीके से लोहे को घिस करके एक नोक बना लेना है, क्योंकि ये नोक ही हमारा सारा काम करेगी। तो इसको हमको क्या करना है, इस तरीके से हम इसमें कस देंगे और बिल्कुल अभी हमारा हंड्रेड परसेंट बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब मैं आप लोग को बता ही देता हूँ ये क्या चीज़ है। तो चलिए इसकी टेस्टिंग करते हैं और फिर मैं टेस्टिंग के दौरान इसे मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ कि मैंने बनाया क्या है। तो दोस्तों वक्त आ गया है बताने का। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने बनाया है बेरिंग पुलर, क्योंकि मुझे अक्सर करके इस मशीन की ज़रूरत होती थी, लेकिन ये मशीन मेरे पास थी नहीं। तो मैंने सोचा क्यों ना मार्केट से ख़रीद लिया जाए, लेकिन मार्केट में ख़रीदने से अच्छा यार देखो हम लोग कलाकार लोग हैं, हम लोग हर चीज़ घर ही पे बना लेते हैं। तो केवल बीस रुपये का मैंने चैन स्पॉकेट ख़रीदा और उसकी मदद से यहाँ पे मैंने इसे बना लिया। ज़्यादा मुझे पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप लोग भी इसी तरह सेकेंड हैंड चैन स्पॉकेट खरीद करके बिल्कुल आसानी से इसे घर पे बना सकते हो। तो चलिए अभी हम देखते हैं कि ये वर्क करता है नहीं। तो यहाँ पे मैंने बैरिंग को बिल्कुल टाइटली कस दिया, इसमें आप देख सकते हो निकल नहीं पा रहा है ये। तो अभी मेरे पास कोई ऐसी मोटर नहीं है जिसमें बैरिंग लगी हो, तो यहाँ पे मैंने अलग से बैरिंग लगा करके मैं आप लोगों को खोल करके दिखा दे रहा हूँ कि किस तरीके से काम करता है। तो चलिए हमें इससे को बैरिंग में इस तरीके से लगा करके, और ये बैरिंग में बिल्कुल आसानी से फंस जाती है, आप इसे बड़े और छोटे साइज़ का बैरिंग आसानी से खोल सकते हो। तो चलिए हमें इसे इस तरीके से घुमाना है। आप चाहो तो इसे जो हमारा जो रिंच होता है उसकी मदद से भी आप इसे घुमा सकते हो, अगर आप इसे घुमाने, अगर बैरिंग ज़्यादा टाइट है तो, और अगर हल्का फुल्का है तो आप इसे इस तरीके से घुमा सकते हो, वैसे ही ऐसे काम करेगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, बैरिंग बिल्कुल सही तरीके से इसने बैरिंग को निकाल दिया है। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो जरूर से अच्छी लगेगी। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।